Hey guys, welcome back to Chandigarh beauty channel. तो फ्रेंड्स, आज की video में मैं आपके साथ एक face pack शेयर करने वाली हूँ। Summer special face pack होने वाला है और ऑयली स्किन वालों के लिए सबसे बेस्ट face pack है। तो ऑयली स्किन वाले जरा इस video को थोड़ा ध्यान से देखिए। तो ये face pack आपकी स्किन पर बहुत तरह से वर्क करेगा। अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा ऑयल जमा होता है तो ऑयल को कंट्रोल करने का काम ये face pack करने वाला है। प्लस अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा मुहासे आते हैं, बार बार पिंपल आपको परेशान करते हैं और उनके निशान भी रह जाते हैं, तो पिंपल को आने से रोकेगा, प्लस पिंपल के निशान को भी दूर करेगा। आपकी स्किन रंग, आपकी स्किन का जो कलर है उसको भी निखारने का काम करेगा। जी हाँ, आपकी रंगत को भी निखारने का काम करेगा। साथ ही साथ अगर आपको इन गर्मियों में हुआ है सनटैन, तो सनटैन को भी रिमूव करेगा। तो फ्रेंड्स, इस face pack को बनाना बड़ा ही आसान है। तीन ही चीज़ों से मैंने इसको बनाया है, लेकिन लास्ट में एक और चीज़ मैंने अपने फेस पर लगाई है, तो उसके लिए आपको video को फुल वॉच करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर एक बात और मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ कि देखिए, गर्मियों में बार बार ऑयल स्किन वाले अपने फेस को ऐसे बार बार मत वॉश करिए, क्योंकि ज़्यादातर हम क्या करते हैं, जब ऑयल जमा होता है तो हम सोचते हैं कि अगर हम बार बार फेस वॉश करेंगे तो हमारा रंग काला नहीं पड़ेगा, हमारे स्किन से ये जो ऑयल है वो चला जाएगा। लेकिन ये हमारी सबसे बड़ी भूल है। अगर हम बार बार अपने फेस को वॉश करेंगे गर्मियों में तो आपकी स्किन का जो नेचुरल ऑयल है वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा, आपकी स्किन और भी भद्दी पड़ने लगेगी। तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ दिन में चार बार ही अपने फेस को वॉश करना है। दो बार आपको फेस वॉश के साथ करना है। आप वो मार्केट वाला भी यूज कर सकते हैं या फिर आप घर पर ही अपने लिए कोई अच्छा सा फेस वॉश बना सकते हैं। और दो बार आपको सादे पानी से अपने फेस को वॉश करना है। तो चार बार ही आप अपने फेस को वॉश कर सकते हैं। ये आपके लिए सबसे अच्छा तरीका है। तो चलिए इस face pack को बना लेते हैं।
इसके लिए हमें चाहिए सैंडलवुड यानी कि Chandan powder, multani mitti और gulab jal. इन तीनों से हम अपना face pack तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैंने multani mitti ले ली है। अब इसमें ऐड कर रही हूँ सैंडलवुड यानी कि Chandan powder. तो 100 ग्राम इसकी क्वांटिटी है और 190 में आपको लोकल मार्केट या फिर ऑनलाइन आप चाहे इसको जहाँ से भी चाहे परचेज कर सकते हैं। तो देखिए, Chandan powder हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है, गर्मियों में ठंडक भी देता है, प्लस आपकी रंगत को भी निखारता है। ये मैं अब ऐड कर रही हूँ डाबर गुलाबरी Rose water. तो Rose water भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और स्पून की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर चुकी हूँ। और ये देखिए कितना अच्छा पेस्ट तैयार हो चुका है। अब मैं अपने फेस पर इसको अपर डायरेक्शन में अप्लाई करने वाली हूँ। तो आप चाहे तो फिंगर की हेल्प ले सकते हैं या फिर ब्रश की हेल्प से आप लगा सकते हैं। तो मेरे पास ये छोटू सी जो स्पून है इससे ही मैं इस face pack को अप्लाई कर रही हूँ।
तो ये face pack काफ़ी अच्छा है फ्रेंड्स, ये आपके फेस से सनटैन को भी रिमूव करेगा, आपके फेस को कूलिंग इफेक्ट भी देगा इन गर्मियों में। जी हाँ, अगर आप तपती गर्मी में बाहर से आ रहे हैं, अगर आप इसको आने के बाद लगाएंगे तो आपके फेस को काफ़ी ठंडक महसूस होने वाली है, प्लस आपकी रंगत को भी निखारने का काम करेगा ये face pack. तो देखिए मैंने इसको इस तरह अपने पूरे फेस पर अप्लाई कर लिया है। अब face pack मेरा सूख चुका है, अब मैं इसको वॉश करके आती हूँ। तो वॉश करने के बाद देखिए फेस कितना साफ लग रहा है। ये लास्ट में मैं यहाँ पर ये लगा रही हूँ पतंजलि एलोवेरा जेल। आपके पास जो भी हो आप लगा सकते हैं। एलोवेरा जेल भी सनटैन को रिमूव करने में हेल्प करता है और हमारे फेस को गर्मियों में ठंडक भी देता है। तो ये देखिए इस तरह मैं अपने फेस पर एलोवेरा जेल लगा लूँगी।
तो फ्रेंड्स इसको आप 10 मिनट तक अपने फेस पर रख सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगे कि जल्दी सूख गया है तो 5-7 मिनट में भी वॉश कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि फुल टाइम 10 मिनट ही आपने रखना ही है। तो अगर आपको लगे कि आपका face pack सूखने लगा है तो 5-7 मिनट में भी आप वॉश कर सकते हैं। और इसको आपको वीक में 2 बार अप्लाई करना है बेस्ट रिजल्ट के लिए। और जब आप इसको अप्लाई करें तो कम से कम आपको 4-5 घंटे तक अपने फेस पर फिर साबुन का यूज़ नहीं करना है। तो फ्रेंड्स ये तो थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव भी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि ऑयली स्किन वालों को हेल्प हो सके। तो फ्रेंड्स मैं आपसे मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।